नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही GOODLIVING चैनल पे और वीडियो की शुरुआत सुंदर सुंदर फूलों के साथ। और बिल्कुल जैसा कि आज बसंत पंचमी है, आप सभी को मुबारक भी। और बिल्कुल दोस्तों, ये जो टाइम होता है बसंत पंचमी का, ये पौधे लगाने का, बीज उगाने का, कटिंग्स लगाने का, आ, मतलब सारा का सारा आ, मतलब जो काम है हमारा gardening का, उससे रिलेटेड होता है। तो बिल्कुल जो भी होम मेकर है, होम मेकर में दोस्तों लेडीज़ ही नहीं आती, आजकल जेंट्स भी आते हैं, क्योंकि आजकल कंबाइन काम हो गए हैं और सारे के सारे शौक जो औरतें रखती थी वो सभी अब उन कामों को करने में जेंट्स भी नहीं झिझकते। तो बिल्कुल अब ये शौक जो है औरतों का ना रह के घर में जो बच्चे हैं, जो जेंट्स हैं, वो भी बड़ा एंजॉय करते हैं gardening को। और इस वक्त मतलब जैसा कि मैंने बताया कि आ, सारा का सारा टाइम तो चल ही रहा है gardening का, लेकिन दोस्तों एक होम मेकर होने के नाते आ, आप जब gardening की शुरुआत करते हैं तो आपके पास ऐसा कुछ भी नहीं होता ज़्यादा। तो आ, तब आप क्या करते हैं, आप छोटे-छोटे स्किल्स के ज़रिए या जब आप यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं उनसे इंस्पायर होके gardening की शुरुआत करते हैं। और ऐसे मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं जो बिल्कुल ही आ, मतलब बिगिनर हैं, जिन्होंने की वीडियोस देख के ही शुरुआत की है gardening की। तो उनके लिए ही ये वीडियो है आज कि कैसे आप छोटी-छोटी चीज़ों से बिना बाहर जाए, बिना बाहर का आ, मतलब कुछ भी घर में लाए या कोई भी आउटसाइड हेल्प लिए आप gardening के शौक को कैसे बढ़ा सकते हैं। और दूसरा, अपने घर से ही, किचन से ही या घर के सामान से ही कैसे अपनी gardening को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, जिसको आती है या जो शुरुआत कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल होगी। तो सबसे पहले दोस्तों हम शुरुआत करते हैं अपने किचन से। किचन में हमारे जो सीड्स होते हैं उनसे उगा उगा के हम किचन gardening की शुरुआत करते हैं। और आसपास अगर हमारे घरों के बल्ब्स लगे हुए हैं, किसी के घर के बाहर लगे हुए हैं, तो वो अगर उनसे हमारी बोलचाल है तो उनसे आप बल्ब्स भी ले सकते हैं। और लिलीज के जो दोस्तों प्लांट है, इस टाइम उनके बल्ब लगाने का बिल्कुल परफेक्ट टाइम चल रहा है। तो चाहे वो लीलियम के बल्ब्स हों, चाहे एशियाटिक लिली के बल्ब हों, एमरालिस लिली या कैना लिली, मतलब रेन लिली, दुनिया भर के बल्ब्स इस टाइम लगाने का मौसम है। तो आप अपने आसपास देखो या आपके घर पे भी कुछ लगे हुए हैं उनको भी आप डिवाइड कर सकते हो। मैं लीलियम के प्लांट आपको जरूर दिखाती जिसको एशियाटिक लिली बोलते हैं, लेकिन जैसे ही उसके फूल आने का टाइम था उसी टाइम उसको पूरी की पूरी स्टिक को ही बंदर तोड़ गए, लेकिन वो दोबारा ग्रो कर जाएगा क्योंकि ये बल्ब से उगते हैं, वो दोबारा से निकलेगा ना, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। और इस टाइम दोस्तों आप बिल्कुल चाहे बिगिनर हो, मैंने भी शुरुआत ऐसे ही की थी। आ, पहले मैंने गुड़हल की कटिंग लगानी शुरू की थी, कनेर की जैसे मैंने अभी आपको फूल दिखाए वो कटिंग लगानी शुरू की थी, और गुलाब की भी मैं कटिंग लगाती रहती थी।
तो इस तरह के जो पक्के प्लांट है ना हमारे फूलों वाले तो उनकी भी कटिंग आप लगा सकते हो। उसमें कोई आपको बाहर जाने की, नर्सरी जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये ऐसे कॉमन पौधे हैं आपको अपने घर के आसपास बिल्कुल बिल्कुल दिखाई देंगे। इसमें ऐसा कोई सीक्रेट नहीं है। और जो बिल्कुल घर से निकलते नहीं है, ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वो सीड्स मंगा सकते हैं। जो सीजनल फ्लावर है फ्लावर है हमारे, जीनिया हो गए, कॉस्मोस हो गए, और आ, मतलब किचन gardening का भी जिसको शौक है तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे ही देती हूँ, है ना। तो वहाँ से आप बहुत अच्छे रेट पे और डिस्काउंट पे भी आप कोई भी मतलब आपका gardening का जो भी सामान है, चाहे टूल्स हैं आपके, प्लांटर्स हैं, पोट्स हैं, सीड्स हैं, या आपकी खाद है या कोकोपीट है, जो भी आपका दिल करे आप वहाँ से मंगा सकते हैं। तो आते हैं खाद मिट्टी बनाने पे, और आप घर से अब क्या-क्या अपने पौधों को दे सकते हैं, आ, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगी, अपनी किचन से ही दिखा दूंगी जो मैं करती रहती हूँ। तो इस टाइम दोस्तों जो भी पूछ रहे थे कि गुला, गुलाब के बारे में हम क्या करें, गुलाब दोस्तों हैवी फीडर प्लांट है और इस टाइम जब मौसम बदल रहा है ना तो इनको हल्की सी प्रूनिंग की भी ज़रूरत है और आपने इनको अब खाद देनी है। खाद चाहे आप अपने घर से दें, चाहे बाहर से जो रोज़ फूड वगैरह मिलते हैं या कंपोस्ट वगैरह आती हैं वो आप मंगा के इनको दे सकते हैं। तो मैं आमतौर पे घर से ही वैसे तो कुछ कुछ डालती रहती हूँ इनमें, चाय की पत्ती होगी उसको धो धो के डालती रहती हूँ, गुलाब को बहुत अच्छी लगती है वो। और दोस्तों जो हमारी किचन में मट्ठा वगैरह निकलता है मक्खन निकालने के बाद, तो कई बार हमें समझ में नहीं आता इसका क्या यूज़ करें और कोई पीने वाला भी नहीं होता। और जैसे अभी हल्की ठंड है भी तो आप उसको भी थोड़ा सा फर्मेंट करके हल्का सा और खट्टा करके और बिल्कुल उसका फैट रिमूव करके वो भी आप अपने प्लांट्स में दे सकते हैं। तो ये देखो मैंने भी जैसे अभी अभी मक्खन निकाला है और इस बकेट में मैंने वो छाछ इकट्ठी कर ली है, लेकिन अब ये फ्रेश है, इसको मैं एक रात के लिए और ढक के रख दूंगी और फिर कल मैं इसको छान के और सारे पानी में मिला के बड़ी बाल्टी में मिक्स करके तो वो गुलाब के पौधों में डाल दूंगी और जो थोड़ी बहुत बचेगी वो अपने, और जैसे कि मिर्ची होगी और जैसे चांदनी के प्लांट हो गए, फूलों वाले प्लांट हो गए, तो ऐसे ऐसे पौधों में मैं इसको डाल दूंगी जिससे उनकी फ्लावरिंग भी बढ़ेगी। और दूसरा दोस्तों ये एक गुड सोर्स है कैल्शियम का हमारे गुलाब के पौधों के लिए, और इससे फूलों की मात्रा भी आपके बढ़ती है और फूल जो गिरने की समस्या होती है जैसे मिर्ची के पौधों में इनमें, तो वो भी आपकी समस्या रुक जाती है। तो मैं भी दोस्तों ये छोटे छोटे काम घर में करती रहती हूँ, मैं कोई बाहर से इतना कुछ नहीं लेके आती। हाँ आ, कई बार ऑनलाइन शॉपिंग कर लेती हूँ, नर्सरी के मैं वीडियोस आपको दिखाती रहती हूँ, तो बस यही करती रहती हूँ मैं भी एक होम मेकर होने के नाते। और बस ये इस टाइम आपका जो ये फ्लावरिंग का टाइम है वो तो चल ही रहा है, लेकिन दोस्तों इस वक्त आप इन प्लांट्स को डिवाइड भी कर सकते हो अगर आपने ज़्यादा मात्रा में लगाने हैं तो। आ, कई बार हम बहुत कॉस्टली प्लांट नर्सरी से ले आते हैं, फिर हमें उन्हें डिवाइड भी नहीं करना आता। तो इसी तरह से आपके कैलेनकोई के प्लांट है, रोयो के प्लांट हैं, आपके मैक्सिकन पेटूनियाज, जिन्हें आप थोड़े से जो होते हैं ना हाइब्रिड वाले, थोड़े से कॉस्टली पड़ते हैं, उन पे सीड पोड बनते हैं, उनको भी आप ध्यान करो, है ना, कब सीड पोड बन रहे हैं, उनके सीड से आप और भी बना सकते हो उनको। तो इस तरीके से आपने शुरुआत करनी है, क्योंकि दोस्तों जब हम होम मेकर होते हैं तो हमें ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने प्लांट्स को कैसे बढ़ाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा हम अपना ग्रीन एरिया कैसे डेवलप करें, है ना। तो आपका भी यही होता होगा मोटिव कि हम शुरुआत बिल्कुल ज़ीरो बजट gardening से करें और धीरे धीरे शुरुआत करते रहें। आप घर में धनिया लगा सकते हो, आप घर में अजवाइन है आपके घर में वो लगा सकते हो, मेथी दाना है वो लगा सकते हो। तो इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें लगा के, और हमारे घर में जैसे सब्जी आती है, चकुंदर आ गए, गाजर आ गए, उनके जो एंड का पार्ट बचता है उसको भी आप ग्रो कर सकते हो। प्याज, लहसुन वसन, ये तो ना बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं जिनको आप घर में ग्रो कर, कर सकते हो। और दोस्तों आगे आने वाले टाइम में जैसे मैं अभी प्रून के हुए प्लांट दिखा रही हूँ आपको, अरवी आएगी, अरवी के पत्ते इतने सुंदर लगते हैं देखने में, बहुत मतलब आप अगर अरवी के पत्ते खाते भी नहीं हो ना तब भी वो आपके गार्डन में बहुत खूबसूरती बढ़ाते हैं। तो ये वीडियोस आपकी इस तरीके से हेल्प करती हैं। और शकरकंदी इस वक्त चल रही है, उससे आप स्वीट पोटैटो वाइन क्रिएट कर सकते हो, एक ग्रीन एरिया बना सकते हो। और ये सारी चीज़ें हमारे किचन में ऑलरेडी आती आती हैं। कैप्सिकम आती है आपके घर में, है ना, और मिर्चें आती हैं जो सूख जाती हैं, उनके बीज भी आप झाड़ के नए नए मिर्चों के प्लांट बना सकते हो, है ना। कैप्सिकम के तो चाहे आप सीधे डाल दो, किसी भी कलर की हो, आपके इतने अच्छे प्लांट तैयार हो जाते हैं। और ये देखो सारे बीज ही गिरे हुए हैं, और मैंने भी कुछ कुछ की पौध लगा दी है, परसलेन की, पोर्चुलका की, है ना, और सारे के सारे नए नए प्लांट ही तैयार हो रहे हैं अपने आप बीज गिर गिर के। और जहाँ पे सदाबहार के प्लांट बीज गिर के ज़्यादा से तैयार हो गए थे, वहाँ से मैं निकाल लाई, मैंने उनको डिवाइड कर दिया। तो ये चीज़ें ना जो gardening के शौकीन लोग होते हैं वो करते ही रहते हैं। और ये दोस्तों देखो, जैसे कि इनकी मैंने कटाई छटाई कर दी थी और अब ये दोबारा से ही फ्लावरिंग पे आए हैं। तो ये भी आपने gardening में ध्यान देना है कि आपने सूखे पत्तों को भी हटाना है और जो आपके फूल आके सूख चुके हैं उनको भी आपने हटाना है, और जो ब्रांचेज आपको ख़राब लग रही हैं, बेकार लग रही हैं, उनको भी आपने रिमूव करना है। तो इसके लिए आपके थो आपके पास थोड़े से टूल्स भी होने चाहिए, स्केटियर वगैरह भी होना चाहिए, है ना, एक सीजर अपनी gardening की अलग से होनी चाहिए, खुरपी होनी चाहिए छोटी बड़ी। और जैसे दोस्तों मैं क्या करती हूँ, बहुत सारी वैरायटी एक पोट में लगा देती हूँ और बहुत सारे मेरे पास कमेंट आते हैं कि मैम अब आप इनकी गुड़ाई कैसे करते हो। तो भाई इस टाइम सीड लगाने का तो देखो मौसम चल ही रहा है और मैं एक गमले में बहुत सारे लगाती हूँ। फिर मैं क्या करती हूँ, जो मेरे किचन में जो मेरे फोक अनयूज्ड हो जाते हैं या ख़राब हो जाते हैं उनको, या जो आ, आ, मेरी बटर वगैरह लगाने वाली छुरी होती है जो मुझे लगती है अब ये अच्छी सी नहीं रही, फिर मैं उनको gardening में ले आती हूँ। तो उनसे भी मैं कर लेती हूँ काम। तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों को यूज़ करके मैं आ, मतलब जुगाड़बाजी करके ही अपने gardening के शौक को बढ़ाती रहती हूँ। और इसी तरीके से दोस्तों होम मेकर्स होते हैं जो कि शौक भी रखते हैं नए नए प्लांट्स लगाने का, घर से भी मैनेज करते हैं। घर से जो हमारे वेस्ट आइटम्स निकलते हैं, प्लास्टिक के पैकिंग्स आ जाती हैं हमारे पास कई बार। और जैसे कि थर्मोकोल का यूज़ करके भी मैंने देखो एक रैंप सा बना के आपको दिखाया, कई बार घर में काम होता है, टाइल्स वगैरह बच जाती हैं या लकड़ी का काम होता है, फट्टे वट्टे कुछ भी बच जाते हैं, तो उनको भी आप रीअरेंज करके एक पैटर्न सा बना सकते हो। जैसे मैंने सारे के सारे अपने गार्डन में ऐसे ही बना रखा है, कुछ स्टैंड्स हैं, कुछ मैंने खुद से डेवलप कर रखा है। तो यही होती है दोस्तों होम gardening. और एक होम मेकर के पास तो बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं। जब आप अपने आइडियाज़ यूज़ करते हो ना gardening में, तो बहुत सारी चीज़ें आपके सामने आती हैं। और अब आता है कि कई बार आपको ऐसा होता है कि आपके पत्ते खराब हो रहे हैं या कुछ ऐसे गड़बड़ लग रही है, तो उसके लिए मैंने आपको बता ही रखा है कि सोप वाटर आप स्प्रे कर सकते हो, अपने गुलाब पे कर सकते हो, अपने मिर्चों पे कर सकते हो, या अपने फूलों वाले पौधों पे कर सकते हो। जो आपके पास डिश वॉश होता है बर्तन साफ करने का, है ना, विम लिक्विड वगैरह, प्रिल वगैरह, जो भी आप यूज़ करते हो, और जैसे कि हैंड वॉश होते हैं हमारे, या उसको यूज़ करके एक सॉल्यूशन सा बना के आप प्लांट्स पे स्प्रे कर सकते हो। और ये देखो कुछ ही दिन पहले जैसे मैंने मट्ठा वगैरह इसमें डाला था, तो देखो वाइट वाइट आपको दिख रहा होगा। इससे क्या होता है कि गुलाब की ग्रोथ भी बढ़ती है। और दूसरा दोस्तों, इन पौधों के लिए एक फूड का काम करते हैं, वो हमने तो वैसे भी फेंकना ही है, तो फेंकने की बजाय अगर हम प्लांट्स को दें चीजें तो बहुत अच्छे से काम आती हैं। ये केले के छिलके होते हैं, संतरे के छिलके हो गए, अनार के छिलके हो गए, है ना, सारे फ्रूट्स वाले छिलकों का एक आप लिक्विड फर्टिलाइजर बना के अपने फूल वाले पौधों को दे सकते हो, अपनी सब्जियों को दे सकते हो, जिससे कि आपके लिए तो वो वैसे भी डस्टबिन में ही जाने वाले हैं, लेकिन इनके लिए दोस्तों वो टॉनिक का काम करेंगे, इनके लिए वो फूड का काम करेंगे प्लांट्स के लिए। और इन चीज़ों में दोस्तों इतने सारे मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे पौधों के लिए बाहर से कुछ भी दिए बगैर एक बहुत अच्छे फर्टिलाइजर का काम करते हैं, और वो भी ऑर्गेनिकली। तो बस यही छोटी छोटी बातें थी जो मुझे एक होम मेकर होने के नाते, आप भी खुद होम मेकर हैं तो उनको शेयर करनी थी। तो उम्मीद है आपको ये बातें अच्छी लगी होंगी। और इस टाइम <laughs> दोस्तों फरवरी और मार्च का मौसम ऐसा है कि जुट जाओ gardening में, और फिर सारा गर्मियों का मौसम आपने अपने पौधों का एंजॉय करना है। तो अभी से लग जाओ कटिंग लगाने में, बीज लगाने में, gardening की चीज़ें अरेंज करने में। और लिंक मैं आपको दे देती हूँ, जहाँ से मैं भी खरीदती हूँ, आप भी खरीदो, तो देख लेना वहाँ से। और घर से तो आप कर ही सकते हैं जैसा कि मैं आपको बता ही रही हूँ। तो लगाइए सुंदर सुंदर बीज, उगाइए सुंदर सुंदर plant. Thank you very much. और इसी तरह से सुंदर फूल पौधे लगाते रहो। Take care of you and your plants दोस्तों।